नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Tej Civil Contractor में। दोस्तों आज मैं आपको यूपी का जो आजकल hesiyat praman patra बनाने का जो नया वो जारी किया है सरकार ने, उसके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं। इसके अंदर आपके साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कितनी फ़ीस लगती है, क्या क्या सिस्टम इसमें होता है, इसका ऑनलाइन फार्म जो भरा जाता है वो कैसे भरा जाता है, इन सारी चीज़ों का मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। आपको वैसे समझ में ना आए तो आप इसको एक एक चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ, उस तरीके से आप देख सकते हो। तो किस तरीके से आपको ये देखना है, मैं एक एक चीज़ बताऊंगा और कैसे इसको भरेंगे इसका पूरा डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों आप घर बैठे भी इसको बना सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले देखिए, मैं इसको आपको यहीं से बताना चालू कर रहा हूँ। यूपी hesiyat praman patra संक्षिप्त विवरण, इसका विवरण जो संक्षिप्त में है, प्रमाण पत्र का नाम होता है जो hesiyat praman patra uttar pradesh का है, और ये hesiyat praman patra जो है आपका उत्तर प्रदेश का है। उद्देश्य संपत्ति और उसके मालिक का विवरण प्रदान करना। लॉन्च किया गया उत्तर प्रदेश सरकार ने ये लॉन्च किया है। प्रमाण पत्र जारी करता विभाग, जिस विभाग से आप बनवाएंगे वो राजस्व विभाग होता है, जिसको एसडीएम तहसीलदार जो होते हैं ना, राजस्व विभाग, वो इसको जारी करते हैं। hesiyat praman patra क्या है, इसकी भी आप जानकारी मैं थोड़ी सी बता दे रहा हूँ, इसमें लिखा है, बत-, बताऊंगा। hesiyat praman patra एक कानूनी दस्तावेज है जो कि राज्य सरकार के विभाग द्वारा जारी किया जाता है। यह प्रमाण पत्र संपत्ति और उसके मालिक के बारे में विवरण पर प्रकाश डालता है। ऐसे सर्टिफिकेट सरकारी कार्यों के दौरान अक्सर काम आते हैं। यदि संपत्ति का मालिक किसी निविदा या सरकारी सौदे में भाग लेना चाहता है तो उसे कानूनी दस्तावेज जमा करना, करने होंगे। इसके अलावा भवन या सड़क निर्माण के लिए परमिट लेने के लिए इन दस्तावेजों की ज़रूरत पड़ती है। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, टेंडर वगैरह डालना, इन चीज़ों के बारे में जो जानकारी होती है, जब ये डालने जाते हैं तो उसके लिए ये चीज़ें मांगे जाते हैं। टेंडर हो गया या कोई शराब का ठेका हो गया, ऐसी चीज़ों के लिए ये hesiyat praman patra मांगा जाता है। अब दोस्तों आगे यूपी hesiyat praman patra के पात्रता मापदंड क्या होते हैं, इसके क्या-क्या मापदंड हैं, इसको आपको देखना होता है। उत्तर प्रदेश में रहने वाले सभी नागरिक जो अपने कुल संपत्ति मूल्य का दस्तावेजी प्रमाण चाहते हैं, वे hesiyat praman patra के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यानी कि जो यूपी का नागरिक है वो इस hesiyat praman patra को बनवा सकता है। यूपी hesiyat praman patra के लिए शुल्क, आपको कितनी फीस लगेगी, इसके लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन की फीस है सौ रुपये प्लस उपयोगकर्ता शुल्क।
दूसरा, अगर आप किसी जन सेवा केंद्र से करेंगे तो एक सौ बीस रुपये लगता है। दोस्तों, एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो एक सौ बीस रुपये हैं ये किसी जन सेवा केंद्र जो होते हैं जहाँ पे साइबर कैफ़े वाले होते हैं उनसे अगर आप करवाओ तो वो एक सौ बीस रुपये इसकी फ़ीस लेंगे। नागरिक पोर्टल से करोगे तो एक सौ दस रुपये होते हैं। आगे यूपी hesiyat praman patra के लिए ज़रूरी दस्तावेज, आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उन डॉक्यूमेंट्सों को मैं आपको इसमें पढ़ के बता रहा हूँ, आप पढ़ भी सकते हो। ये देखिए, उत्तर प्रदेश में hesiyat praman patra के लिए आवेदन के पास आवेदक के पास आवेदन का आवेदक का फोटो, पैन कार्ड, पते का प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र जिसको बोलते हैं, आधार कार्ड होना चाहिए। इसके अलावा नीचे इमेज में कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेजों की जानकारी दी गई है, इनका भी आप पास होना जरूरी है। दोस्तों, ये जो इमेज है ये आपको मोटा मोटा मैं आपको बता रहा हूँ, आपके पास तो photo, Aadhaar card, PAN card, ये चीज़ें होना आपके लिए ज़रूरी है। और जितने भी आपके पास जो वो होते हैं जैसे ज़मीन वगैरह, उनके सारा डिटेल्स होना चाहिए, तो वे दस्तावेज आपके पास होना चाहिए। अब यूपी hesiyat praman patra online आवेदन की प्रक्रिया मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, hesiyat praman patra के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको नीचे दिए गए चरणों का पालन करना होगा। अब ये देखिए, प्रॉपर्टी वैल्यू सर्टिफिकेट, hesiyat praman patra Uttar Pradesh के लिए सबसे पहले उम्मीदवार को edistrict UP dot government in portal पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। दोस्तों, ये जो आपकी वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे आप रजिस्ट्रेशन करना होगा सबसे पहले आपको, अगर आप खुद कर रहे हो तो। दूसरा पॉइंट आता है, रजिस्ट्रेशन करने के बाद में उम्मीदवार को इस पोर्टल पर लॉगिन करना होगा और पोर्टल लॉगिन करने के बाद आपको अपना लॉगिन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा दर्ज करना होगा और फिर आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। दोस्तों, इस तरीके से आपको ये फॉर्म सबमिट करना है अगर आप खुद कर रहे हो तो। आगे फिर आपको दी गई सेवाओं की सूची में hesiyat praman patra का चयन करना होगा, क्योंकि सूची आती है उसके अंदर ये hesiyat praman patra का चयन करना होता है। इसके बाद में एक न्यू एप्लीकेशन लिंक पर क्लिक करें। अब आपको hesiyat praman patra online आवेदन पत्र को पूरी तरह से भरना है। सभी आवश्यक दस्तावेजों को साथ में सभी आवेदक उनकी संपत्ति और संपत्ति का सही विवरण प्रदान करना होगा। यहाँ पे आपको सारा जितना भी आपके पास जो डॉक्यूमेंट वो होते हैं।
मतलब आपकी ज़मीन वगैरह उनकी सारी संपत्ति का ब्यौरा देना होता है। अपने डैशबोर्ड पर भुगतान आवेदन शुल्क विकल्प पर क्लिक करें, यानी कि जो आपको भुगतान करना है उस पर आप क्लिक करें। आपको अपना आवेदन नंबर दर्ज करना होगा और सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग और अन्य माध्यमों से भी भुगतान कर सकते हैं। अब आपका उत्तर प्रदेश haisiyat praman patra आवेदन की तिथि से सात से दस दिनों के भीतर जारी किया जाएगा। सरकार यह सुनिश्चित करेगी कि haisiyat praman patra के लिए प्राप्त सभी आवेदन तीस दिनों के भीतर पूरे हो जाएं। एक व्यक्ति की हैसियत का मूल्यांकन निजी मूल्यांकनकर्ता के आधार पर किया जाता है, जो आयकर विभाग द्वारा प्रमाणित होता है। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी दी गई haisiyat praman patra uttar pradesh के बारे में यह जानकारी बेहद पसंद आई होगी। अधिक जानकारी के लिए आप आधिकारिक वेबसाइट के जरिए आवेदन का प्रारूप डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।